जय श्री हरि। Spiritual gyan में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। Video में हम जानेंगे ज्येष्ठ पूर्णिमा व्रत स्नान दान के महत्व के बारे में, क्या है पूजा का शुभ मुहूर्त, पूजा विधि और भद्रा काल मुहूर्त। पंचांग के अनुसार साल में 12 पूर्णिमा तिथियां पड़ती हैं। इन्हीं में से एक है ज्येष्ठ माह की पूर्णिमा। ज्येष्ठ पूर्णिमा को बहुत पुण्यकारी माना गया है। ज्येष्ठ माह की पूर्णिमा तिथि का शुभ आरंभ 3 जून शनिवार को सुबह ग्यारह बजकर सोलह मिनट पर होगा। ज्येष्ठ माह की पूर्णिमा तिथि का समापन 4 जून को दिन रविवार को सुबह नौ बजकर ग्यारह मिनट पर होगा। ऐसे में ज्येष्ठ पूर्णिमा का व्रत 3 जून को रखना शुभ माना जा रहा है। वहीं उदया तिथि पर यानी कि 4 जून को पूर्णिमा का स्नान लाभकारी होगा। ज्येष्ठ पूर्णिमा 2023 का शुभ मुहूर्त। ज्येष्ठ पूर्णिमा यानी कि 3 जून को पूजा का समय सुबह सात बजकर सात मिनट से आठ बजकर इक्यावन मिनट तक होगा। ज्येष्ठ पूर्णिमा यानी कि 3 जून को मां लक्ष्मी की विशेष पूजा का समय रात को 11 बजे से बारह बजकर चालीस मिनट तक रहेगा। ज्येष्ठ पूर्णिमा यानी कि 3 जून को चंद्रोदय समय शाम को छह बजकर उनतालीस मिनट से चंद्र पूजन का समय रात को 8 बजे तक रहेगा। ज्येष्ठ पूर्णिमा यानी कि 4 जून को स्नान का समय सुबह 4 बजे से चार बजकर तैंतालीस मिनट तक रहेगा, यानी कि 43 मिनट का टाइम मिलेगा। ज्येष्ठ पूर्णिमा 2023 की पूजा विधि। प्रातः जल्दी उठकर स्नान करें, माता लक्ष्मी का ध्यान करें, लाल वस्त्र धारण करें और माता लक्ष्मी को स्नान कराएं। माता लक्ष्मी को नए वस्त्र पहनाएं और उनका श्रृंगार करें। माता लक्ष्मी को पुष्प, चंदन और माला अर्पित करें। माता लक्ष्मी को अक्षत और कमल का फूल चढ़ाएं। खीर का भोग लगाएं और मंत्रों का जाप करें। माता लक्ष्मी का स्रोत अवश्य पढ़ें। उनके समक्ष दीपक जलाएं। माता लक्ष्मी की आरती करें और अंत में प्रसाद ग्रहण करें। शाम के समय चंद्र को अर्घ्य दें, चंद्र मंत्रों का जाप करें। ज्येष्ठ पूर्णिमा 2023 का महत्व। ज्येष्ठ पूर्णिमा का हिंदू धर्म में बहुत महत्व है। ज्येष्ठ पूर्णिमा से ही अमरनाथ यात्रा का आरंभ हुआ था। ज्येष्ठ पूर्णिमा के दिन ही माता लक्ष्मी अपने पूर्ण वैभव स्वरूप में आती हैं। ज्येष्ठ पूर्णिमा के दिन गंगा या यमुना स्नान से रोगों से मुक्ति मिलती है। इस दिन भगवान शिव की पूजा से वैवाहिक जीवन का सुख प्राप्त होता है।
तीन शुभ योग में है ज्येष्ठ पूर्णिमा व्रत। तीन जून को ज्येष्ठ पूर्णिमा व्रत के दिन रवि योग, शिव योग और सिद्ध योग बन रहे हैं। रवि योग सुबह पाँच बजकर तेईस मिनट से सुबह छः बजकर सोलह मिनट तक है। शिव योग प्रातःकाल से लेकर दोपहर दो बजकर अड़तालीस मिनट तक है। उसके बाद से सिद्ध योग प्रारंभ हो जाएगा। ज्येष्ठ पूर्णिमा व्रत 2023। चंद्रोदय ज्येष्ठ पूर्णिमा व्रत के दिन चंद्रमा का उदय शाम छह बजकर उनतालीस मिनट पर होगा। इस समय चंद्रमा की पूजा कर सकते हैं और अर्घ भी दे सकते हैं। ज्येष्ठ पूर्णिमा व्रत 2023 में भद्रा समय कब है? तो 3 जून को व्रत करने वाले दिन स्वर्ग की भद्रा लग रही है। यह सुबह ग्यारह बजकर सोलह मिनट से रात दस बजकर सत्रह मिनट तक है। इस भद्रा का वास स्वर्ग में है। ज्येष्ठ पूर्णिमा 2023 स्नान दान। पंचांग के अनुसार ज्येष्ठ पूर्णिमा का स्नान और दान पूर्णिमा की उदय तिथि में होगा। ज्येष्ठ पूर्णिमा की उदय तिथि 4 जून को है, इसलिए ज्येष्ठ पूर्णिमा का स्नान और दान 4 जून को ही होगा। इस दिन साध्य और सिद्ध योग बन रहे हैं। सुबह ग्यारह बजकर उनसठ मिनट तक सिद्ध योग है और उसके बाद से साध्य योग लग जाएगा। ज्येष्ठ पूर्णिमा व्रत और स्नान दान का महत्व। ज्येष्ठ पूर्णिमा का व्रत रखने से चंद्रदेव प्रसन्न होते हैं, उनकी पूजा से चंद्रदोष दूर होता है। सत्यनारायण भगवान की पूजा करने से घर में सुख और शांति आती है। ज्येष्ठ पूर्णिमा पर स्नान और दान करने से पाप मिटते हैं, पुण्य फल की प्राप्ति होती है। तो ये थी जानकारी ज्येष्ठ पूर्णिमा के बारे में। Video आपको अच्छी लगी है लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिएगा। इसी तरह की और वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.